जी असलाम लेकुम दोस्तों कैसे हो आप उमिन करतों सब घरिया से होंगे अलाम दले में भी घरिया से तो ये प्रेंस विलोग का मालिक जो ये गोश्च होया हुआ है तो आज इनके साथ वासा प्रेंग करते हैं अदेले अधिकली एटियार इतना टेम हो गया नाचा करें असलाम गाइस देखें से लादे क्या करते हैं कि और नाज़ कि अब है कि कहां पर जाना है कि अब तर्बूज वगए रहे हैं उनकी वीडियो बनाकर अपने दोस्तों को दिखाएं तर्बूज कैसे होते हैं चोटे कैसे होते हैं बड़े कैसे होते हैं प्रफिद्ध चैज़ी बहुत अच्छ लगा दिखाएं अब आपको भी दिखाऊ हो आजीव टाइप से उनको कवर किया हुआ है वह इसलिए के वह गर्मी की इंदकाश तो दिया ना उनकी गीड़ चाही होती है आख पता है कि सर्दीयों के मौसम है इसलिए उनको कवर किया ह है शापर लगाया होता है चलते हैं कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ शुरू करते हैं अल्ला के नाम से आज का व्लॉग जैसे कि आपको पता है भी शेदाद भाई ने मेरे सा थोड़ा सा प्रैंक किया है कि आपको भी मदा आया होगा मैं सो रहा था क्योंकि रात को दरा मैं लेट सोया था इसलिए आज मैं दरा लेट उठाओं तो चलिए आज आज आपको दिखाना है मैंने गाव शिजाद भाई का यहां पर लगे हुए हैं वाटरमिलन तरबूज मतीरा तोणा सब नाम इसकी हैं दिखाता हूं आपको आप यह गाउं देखें दोस्तों बहुत जीब सा गाउं है मैं यहां आया हूं शिजाद भेकर बहुत ही जीब सा मुझे बहुत जीब सा लगा है अगर गाउं के अंदर चले जाए ना तो बहुत ही जीब सी गलियां है जिग-जाग टाइप की एक गलियों से तीन गलियां के निकल रही हैं यह फैसलाबास से कम चालिस-पचास किलोमेटर थोड़ा सा बीचे यह गाउं बहुत सी अजीब और डरावनी लोकेशन्स हैं यह पर यह देखें जी आप हम आगे हैं अजीब आप हैं यह जए तो फ्रेंद्स ठीक है आज का वलॉग यहीं पर खतम हुआ मैंने आपको दिखा दिया है तर्बूज लगे हुमें कैसे सद्धियों में कैसे उन्होंने उपर पैक्टिंग की हुई है कावर किया हुआ है ताकि जल्दी से तेयार हूं इंशालला हमारे किसान भायों की मेनद रंग लाएगी इंशालल यहां ज्यादा तर्बूज लगाते हैं क्योंकि यह है द्रियाई लगा यह द्रियाई रावी साथ ही है बिल्कुल मैं भी आज इंशालला चला जाओंगा अपने घर वापिस साहिवाल मैं तो जास टूर के लिए आया था ऐसे इंजॉयमेंट के लिए चुटियों ही नहीं तो चलिए दोस्तों सब दोस्तों को खुदा आफिज बहुत सारा प्तियार मिलते हैं अगले विलाग में बश्रत जिन्दगी खुदा आफिज